तो दोस्तो टू विलेज सेगमेंट की मोस्ट पॉपुलर कमपनी टीवीएस मोटर्स ने अपनी पॉपुलर बाइक टीवीएस अपाचे आई टी आर को इथिनॉल में पेश किया और ये पूरी तरह से इथिनॉल से चलने वाली है पेट्रॉल से चलने वाली बाइक्स की तुलना में प्रदूशन भी कम होगा और खर्चा भी सीधा आधा कम होने वाला है यानि आप सेम प्राइज में ले पाएंगे डबल माइलेज का मजा हाला कि इस बाइक में रेगुलर अपाचे ITR200 वाला 197.75 CC का ही इंजन है जो 20 BHP की पावर और 18 NM का टॉर्क जनरेट करता है और कम्पनी का कहना है इस बाइक के इंजन को खासत और से इथेनौल के उप्योग के लिए EFI सिस्टम के माध्यम से विसेश रूप से तयार किया गया है और यह बाइक इस लीपर कलच के साथ में 5 स्पीड गियर बॉक्स से लेस है और इस बाइक की टॉप स्पीड 129 किलोमीटर पर होर है फीचर्स की बात करें तो TBS अपाचे RTR 200 FI E100 में डिजिटल इंस्टूमेंट पैनल जिसमें बाइक की स्पीड, ओडोमीटर, ट्रिप मीटर, लैप टाइमर, गियर पोजिशन आदी की इंफरमेशन मिलती है और इस बाइक की फ्रेंट और रियर दोनों तरफ डिस्क ब्रेक दिये गए हैं और इस बाइक में सिंगल चैनल ABS भी मिलता है बात करें इतनल की तो इतनल शुगर फर्मेंटेशन प्रोसेस से त्यार होता है और नन टॉक्सिक होता है और इतनल पैट्रॉल का एक अच्छा खासा विकल्प है क्योंकि ये पैटॉल की तुलना में बहुत कम प्रदूशन करता है पैटॉल के मुकाबले इथनॉल 35% कम कार्बन का उत्सरजन करता है साथ ही इसमें पार्टिकुलेट, मैटल, सल्फर, डायकसाइड और नैट्रोजन उकसाइड का उत्सरजन भी कम होता है साथी पैटॉल के कमपेर में इसका प्राइज भी काफी कम पड़ता है और इथनॉल का उत्पादन मुख्य रूप से गन्य की फसल से होता है लेकिन सरक्रावाली क्या अन्य फसलों से भी इसे त्यार किया जा सकता है आप अपने टीवी एस के निरे शोरूम पर और फ्यूचर के इस फ्यूल की बाइक को लेकर अपने फ्यूल पर खर्च होने वाले पैसे को काफी हद तक बचा सकते हैं और टीवी एस अपाचे आटी आर वन सिक्स्टी फोर भी फ्यूल को आप गूड एग्जेम्पल कह सकते हैं ग्रीनर अल्टरनेटिव की तरफ और बात करें कलर अपसंस की तो ग्लोजी ब्लेक, पर्ल वाइड और मैटी ब्लू कलर्स में आप इसे पर शेज कर सकते हैं और नेक्स वीडियो में शेयर करते हैं आल यू सेग्मेंट में आने वाले यानि टू वीलर सेग्मेंट की कुछ और इंफ्रमेशन तो चैनल को सब्सक्राइब करके अप डेट रहें टू वीलर सेग्मेंट और फोर वीलर सेग्मेंट की आल इंफ्रमेशन से और अपनी सबी query को आप comments में लिख कर within 24 hours में answer ले सकते हैं या फिर Instagram पर join करके daily live में भी शामिल होकर अपनी query का quick answer ले सकते हैं मिलते हैं next update के साथ